सब्सक्राइब करो, शेयर करो, लाइक करो, बेल आइकन को दबाओ नोटिफिकेशन के लिए। Hello, I am doctor Cheshta Gautam और आज हम इस वीडियो में ये जानेंगे कि कैसे आपको आयुर्वेद के अनुसार सर्दी के मौसम में रहना चाहिए ताकि आप स्वस्थ रहें। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आयुर्वेद के अनुसार सर्दी की जो ऋतुएँ होती है उनको हेमंत ऋतु और शिशिर ऋतु कहते हैं। तो इन ऋतुओं में जो वायु होती है, जो हवाएँ होती है, वो ठंडी होती है और रुक्ष होती है। रुक्ष का मतलब होता है सूखा, और जो स्निग्धपन होता है मतलब कि जो चिकना होता है उसका उल्टा होता है रुक्ष। और जो इसमें सूर्य होता है उसकी तीक्ष्णता भी बहुत ही कम हो जाती है। इस कारण से शीत गुण के कारण वायु प्रकुपित हो जाती है। ठंड के कारण क्या होता है कि आपकी जो भोजन को पचाने वाली अग्नि होती है वो ठंड के कारण भीतर भीतर गोले के रूप में हो जाती है, पिंड रूप में हो जाती है। तो पिंड क्या होता है? गोला। तो गोले के रूप में हो जाती है और जो आहार यानी भोजन का जो रस होता है उसको सुखा देती है। इस कारण से ठंड के मौसम में हमको स्निग्ध भोजन करना चाहिए, मतलब चिकना भोजन करना चाहिए। ये सूखेपन को दूर करता है। तो सर्दी की ऋतु में आपको किस तरह का भोजन करना है इस पर बात करते हैं। तो आपके भोजन के अंदर ये निम्न रस होने चाहिए, जैसे कि सॉल्ट, लवण, क्षार, कड़वा, एसिडिक, अम्लीय और मिर्ची वाला। ये रसयुक्त आपके भोजन होने चाहिए। और भोजन में घी, तेल और गर्म भोजन आपके लिए अच्छा रहता है इस ऋतु में। अगरू जो होता है वो स्वभाव में गर्म होता है, तो अगरू का लेप आपको शरीर पर करना चाहिए। तो नहाते समय या स्नान के समय आपको शरीर पर तेल से मालिश करनी चाहिए। उसके बाद आपको जो मंद उष्ण मतलब हल्का गर्म पानी जो होता है उसके टब में बैठना चाहिए या फिर नहाना चाहिए हल्के गर्म पानी से। सर्दी के मौसम में आपको आपके घर में जो सबसे गर्म रूम होता है ना, उस रूम में आपको रहना है और अच्छी रजाइयाँ यूज़ करनी है और शरीर को ठंड से बचाने के लिए जैकेट और अच्छे ऊनी वस्त्र आपको यूज़ करने हैं। आपको खाने में मधुर मतलब मीठे, कड़वे और तीखे, एसिडिक और सॉल्टी रस वाले खाद्य पदार्थ आपको लेने हैं। तिल और उड़द से बने खाद्य पदार्थ को आप यूज़ कर सकते हैं, दही को भी आप यूज़ कर सकते हैं। और जो गन्ने के विकार होते हैं जैसे कि गुड़ हो गया, शक्कर हो गई, इनसे बने हुए पदार्थ आप यूज़ कर सकते हैं। अच्छे क्वालिटी के बासमती चावल भी आप खा सकते हैं। इस सर्दी के मौसम में आप, आपके शरीर को जो भी स्ट्रेंथ देने वाले खाद्य पदार्थ हैं, बलदायक जो पदार्थ हैं, वो सब आप खा सकते हैं और आपका जितना मन हो उतना खा सकते हैं इच्छापूर्वक। सर्दी के मौसम में आपको जो दो चीज़ों का ध्यान रखना है वो है कि अब इस मौसम में दिन में आपको नहीं सोना चाहिए, तो दिन में आपको नींद नहीं लेनी है और आपको अपने पेट का भी ध्यान रखना है, मतलब कॉन्स्टिपेशन नहीं रहना चाहिए आपको। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.